कि अधियुक्त है तो कैसे हैं आप सब मैं हूँ आपका दोस्त अबरार हजारी यहां पर देख सकते हैं कि बालवीर रिटन आ रहा है हाँ जी बालवीर रिटन बहुत ही जल्द सब टिवी पर आने वाला है इससे जुरे मैं आपको अपडेस्ट देने वाला हूं आप स्क्रीन पर चल रहे हैं कुछ स्टेटेस में आप देख रहे होंगे कुछ यूजर ने कुछ फैंस ने हम जैसे फैंस ने यहां पर कुछ लिखा हुआ है जैसे सब टिवी मैं इसको शेर किया है कुछ दिन पहले इसका ट्रेलर लॉंच हुआ है और उसके बाद कमिक सून उसके क्नोल को सब्सक्राइब कर लिजियें दोस्तों कि आपको कैंसे करेगी करेगी जहां तक मुझे लगता है तो ये अलदम को रेस ने वाली है क्योंकि आलदीन की स्टोडि अभ काफी घीजी पीटी से लग रही है मतलब ऐसा लग है कि इसका एंड一定要 से कि लिए लेकिन अभी त कभी कुछ होगा मुझे यहां तक लगता है कि यह अलादिन के शो को रिपलेस करेगा बाकि आप कमेंट में ज़रूर बताएं कि कौन सा शो को रिपलेस करके आने वाला है और कितना एक्साइटेट हैं आप इस शो के लिए मैं तो बहुत ज्यादा एक्साइटेट हूं अगर स पुछ चुका था कि बालवीर 2 आएगा या नहीं तो मुझे हमेशा से यही रिस्पोंस मिला उदर से कि हमें अभी पता नहीं हम नहीं कह सकते फिर कुछ दिन बाद जब यह मैं अपने इस्टाग्राम पर देखा कि बालवीर का ट्रेलर टीजर आया हुआ है शुरू में आप जो देखें हैं वह आया हुआ इदर से बी प्लस कुश्चन मार्क उसके साथ किया तब ही मैं समझ गया कि जरूर बालवीर रिटन आने वाला है कुछ दिन बाद फिर बालवीर रिटन का हमें ट्रेलर भी देखने मिला ट्रेलर तो नहीं प्रोमो है यह चोटा सा जिसमें अपडेट्स और भी कई सारे सीरियल जिसके बारे में आप जानना चाहते हैं कमेंट करके बताएं मैं उसके बारे में आपको बताने वाला हूँ तो दोस्तों अब हम बात करते हैं स्टोरी लाइन की इस बार बालवीर की स्टोरी लाइन क्या होने वाली है मुझे जहां तक लगता है कि यह गोल-गोल ग्रह से ही स्टार्ट होगी जहां पर 1111 एपिसोड में यह बंद हुआ था मुझे लगता है यह वहीं से कंट्यूनियों होने वाला है और इसमें कौन से करेक्टर नया आएंगे मैं इसके बारे में आपको जरूर अपडेट दूंगा जैसे ही पता चलेगा तो दोस्तों आपको यह वीडियो कैसा लगा अगर अच्छा लगा हो तो लाइक जरूर करें अपने फ्रेंड के साथ जरूर शेयर करें और अभी हमारा चैनल नया है तो जरूरत है आपकी सपोर्ट की आपकी सपोर्ट हो तो कुछ भी हो सकता है तो चैनल को सब्सक कर लिया है तो बेल आइकन को भी प्रेस कर लें इससे हमारी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेगी